पहली बात तो ये कि निजी तौर पर मेरा भी ये मानना है कि जब आपका एग्जिट पोल खत्म होगा तो शायद सापरा साहब आपकी प्रशंसा करेंगे, ऐसा मैं मानता हूं। अब चूंकि सापरा साहब को अभी तो, और ठीक भी है, पार्टी के प्रवक्ताओं को अपना ही पक्ष रखना चाहिए, उनको क्यों इधर उधर जाना। लेकिन इस रीजन की जिस सरगुजा की बात आप कर रहे हैं, वहां से टीएस सिंहदेव आते हैं। पूरे चार साढ़े चार साल वो संघर्ष में रहे। राहुल गांधी की मध्यस्थता में ढाई वर्ष का मुख्यमंत्री बनना है, ये सरगुजा राजघराने की जो विरासत है उनके पास, उसमें वो कहते हैं। और वो तो यहां तक कहते हैं कि भाई जिस दिन हमको लगेगा हम चुनावी राजनीति से ही बाहर चले जाएंगे, वो तो कहते हैं हम अगर ना होता तो हम चुनाव न लड़ते। अब क्या ये एक जो सेंटिमेंट था उसको भारतीय जनता पार्टी भुना पाई? दूसरा, क्या आदिवासी क्षेत्रों में भारतीय जनता पार्टी की जो पैन इंडिया छवि है उसका कुछ लाभ वहां मिल रहा है क्या? मुझे ये दो महत्वपूर्ण चीजें दिखती हैं, जो आगे आएगा तो ज्यादा समझ में आएगा। लेकिन सरगुजा में अगर भाजपा आगे जा रही है, कांग्रेस पिछड़ रही है, तो उसकी एक बड़ी वजह यह दिखती है। और मुझे यह भी लगता है कि शायद कांग्रेस को भी इसका थोड़ा एहसास था। एक समय के बाद कांग्रेस का जो औपचारिक, जो कहते हैं ना कि ऑफिशियल जो पोस्टर जारी हुआ था, उसमें पहले bhupesh baghel ही हुआ करते थे, बाद में हटा दिया। यहां तक कि कांग्रेस के नेता भी मुख्यमंत्री कौन बनेगा इस सवाल पर कहते थे कि तय करेंगे बाद में, हमारा तो विधानमंडल दल तय करता है। तो शायद उनको भी थोड़ा एहसास रहा होगा।
अब देखिए 2018 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी पूरे छत्तीसगढ़ में 15 सीटों पर सिमट गई थी और यहाँ एक रीजन में आप देख रहे हैं कि आठ सीटें भारतीय जनता पार्टी को मिलती हुई दिख रही हैं। तो ये क्या बाकी छत्तीसगढ़ के लिए भी एक संदेश है, एक इशारा कर रहा है, थोड़ी देर में खुल जाएगा। बहुत क्लोजली कवर देखा है इस चुनाव को समीर जी ने भी, क्या कहेंगे?
बिल्कुल, मुझे लग रहा है जैसे हर्षवर्धन जी ने बताया, टी एस सिंहदेव का एक बड़ा फैक्टर रहा था इस एरिया के अंदर। वो यहाँ से बड़े नेता आते हैं और पिछली बार ऐसा लग रहा था कि मुख्यमंत्री बनेंगे, इसलिए इस एरिया का पूरा वोट बैंक भारतीय कांग्रेस के पास चला गया था। मुझे लग रहा है इसके इस कारण के अलावा एक आदिवासी वोट, वोट बैंक का भी एक बड़ा रीजन रहा है। आदिवासी और दलित मतलब एस सी एस टी सीटें अगर देखी जाए तो 39 सीट से जो छत्तीसगढ़ के अंदर रिजर्व है, 29 सीटें आदिवासियों के लिए और 10 सीटें एस सी के लिए। मुझे लग रहा है इस क्षेत्र की जो आदिवासी सीटें वहां पर भी भारतीय जनता पार्टी ने बहुत बेहतर प्रदर्शन किया है। यह परिणाम ये बताता है कि भारतीय जनता पार्टी ने जो आदिवासी के लिए प्रधानमंत्री मोदी की जो योजना है, जो लाभार्थी रहे, वह भारतीय जनता पार्टी की तरफ वापस शिफ्ट हुआ है।
देखिए, छत्तीसगढ़ एक ऐसा राज्य है जहां पर पूरे चुनाव में, चुनाव से पहले भी किसी ने भी ये नहीं माना कि बहुत नजदीकी मुकाबला होगा। हर ज्यादातर विश्लेषक, मैं कहूंगा लगभग सभी ने कांग्रेस पार्टी को आगे माना। चलिए तो मैं राहुल जी दक्षिण छत्तीसगढ़ भी दिखा लें, फिर मैं आपके पास आता हूं। दक्षिण छत्तीसगढ़ में 12 सीटें हैं और इन 12 सीटों में आपको अब आपके सामने आंकड़ा मैं रखने जा रहा हूं, कहां भाजपा और कहां कांग्रेस खड़ी हुई दिखाई दे रही है। 2018 में इनमें से 11 सीटें कांग्रेस पार्टी के पास थीं, तो ये भी लगभग स्वीप था। और 2023 में क्या बस्तर में स्थिति बदलेगी या 15 साल पहले वाली ही स्थिति होगी? आपके सामने आंकड़ा आ रहा है। अब यह है बस्तर रीजन यानी दक्षिण छत्तीसगढ़, और यहां कांग्रेस पार्टी के पास 8 सीटें हैं, 4 सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास जाती हुई हमें दिखाई दे रही हैं। तो यहां आप देखिए तो दुगनी सीटें जो हैं वो कांग्रेस पार्टी को मिलती हुई दिखाई दे रही हैं। ये भी ट्राइबल बेल्ट है, सरगुजा भी ट्राइबल ट्राइबल इलाका था, वहां बीजेपी बड़ी पार्टी बनी। दक्षिण छत्तीसगढ़ के अंदर कांग्रेस कमबैक करते हुए बड़ी पार्टी बनकर दिखाई दे रही है आठ सीटों के साथ। भारतीय जनता पार्टी मिलती हुई दिख रही है चार सीटें। और इसके साथ ही आप ओवरऑल टैली पर अगर नजर डालेंगे तो हमने नब्बे में से सीटों का सर्वे दिखा दिया है। चौदह सीटें कांग्रेस, बारह सीटें भारतीय जनता पार्टी को मिलती हुई दिखाई दे रही हैं। लेकिन जो केंद्रीय छत्तीसगढ़ है जिसमें शहरी इलाका ज्यादा आता है, क्या वहां पर आ, जो अभी तक आप कांटे की सी ट्रेंड देख मुकाबला देख रहे हैं, वहां भी क्या ऐसा होगा या वो पूरा इलाका और ज्यादातर सीटें वही हैं उसको एक तरफा मुकाबला बना देगा? ये हमको देखना होगा। राहुल जी।
देखिए, इसमें जो ट्राइबल सीट्स हैं उसमें बहुत सारा जो फैक्टर्स हैं वो ये भी हैं। देखिए, बीजेपी का फैक्टर, जैसे अभी आपने एक और रीजन जो बताया उसमें ये है कि क्रिश्चियन वर्सेस ट्राइबल जो एक संघर्ष देखने को मिला वहाँ पर, वो एक फैक्टर हो सकता है। दूसरा फैक्टर ये भी है, अभी जब आपने कहा कि कांग्रेस जो है वो उसको बढ़त मिली है, तो ऐसा नहीं है कि bhupesh baghel ने कोई ट्राइबल्स के लिए काम नहीं किया है, उस सरकार वहाँ पर कांग्रेस सरकार ने काफ़ी काम भी किया है, लेकिन इसमें किस मुद्दों पर, ख़ास तौर से किन मुद्दों पर इस एरिया, इस इलाके में जो है वोट हुआ है। दूसरा एक बात और हमें ध्यान रखनी चाहिए कि जो आरएसएस का जो ट्राइबल एरियाज़ में काम है वो हमेशा सराहा गया है, उसको ये माना गया है कि उन्होंने बहुत अच्छा काम ट्राइबल एरियाज़ में किया है। अब क्या उसके कारण बीजेपी को एक एरिया में बढ़त मिली है और दूसरे एरिया में अगर कुछ और फैक्टर्स, जैसे ये अभी जो आप एरिया बताए थे यहाँ पे नक्सल प्रभावित जो क्षेत्र है, तो वहाँ पर कुछ घटनाएं नक्सल प्रभावित क्षेत्र में नक्सल घटनाएं हुई हैं, क्या उसका कोई असर पड़ा?
जी
ये सब फैक्टर्स जो हैं ये डिसाइड करते हैं कि कौन कहाँ पे वोट करेगा।
तो ये बाय एंड लार्ज अगर ये कहें तो जो ट्राइबल इलाके थे वो बटे हुए दिखाई दे रहे हैं दोनों पार्टियों के बीच में, इसीलिए वो जो सेंट्रल छत्तीसगढ़ का इलाका है वो महत्वपूर्ण जाता है।
वैसे भी मैं आपको बोलूं, ट्राइबल्स का ये अगर आप पीछे के आंकड़े भी देखेंगे तो ऐसा कभी नहीं रहा है कि ट्राइबल वोट जो है किसी एक पार्टी को हमेशा गया है।
हम्म
ट्राइबल वोट्स हमेशा आपको दिखेगा कि वो बटा रहा है अलग अलग समय में।
क्या पाया आपने छत्तीसगढ़ घूमे आप सज्जन?
देखिए, हमने तो हमेशा से कहा कि ये स्टेट एक ऐसा था कि बीजेपी अगर चार पाँच महीने पहले चाहती तो सारे के सारे समीकरण थे कि बीजेपी जीत सकती थी, लेकिन स्थानीय नेतृत्व वहां पे काफी शिथिल था, आपसी मतभेद भी था। अंत में जो भी आप जो कह रहे हैं कि चुनाव क्लोज आया, उसका कारण यह है कि समीकरण तो थे बीजेपी के पक्ष में, लेकिन अंत में केंद्रीय नेतृत्व ने जितना जितनी कोशिश की लेकिन देर हो गई। अंत अंत तक चुनाव क्लोज हो जाता, लेकिन अंत में जो कर्ज माफी वाली बात जो हुई, और अभी आपने सरगुजा और बस्तर रीजन की बात की, बस्तर क्षेत्र में तो क्लियरली था कि कर्ज माफी जब कांग्रेस ने ये घोषणा कर दी तो बहुत सारे आदिवासी एरिया में छोटे छोटे जो सहकारी बैंकों से लोन लेते हैं उनमें यह था कि हम देखते हैं कि बीजेपी के तरफ से क्या आता है। दूसरा, एक क्षेत्र में आदिवासी के अलावे ओबीसी वर्ग भी रहता है जो हमेशा बीजेपी को वोट करता है, वो भी चूंकि किसान है वो भी देख रहा था बीजेपी के तरफ से ऐसा कर्ज माफी के।
हम्म
पैरेलल में कोई घोषणा नहीं हुआ। उस कारण से अंत में क्या आप कह सकते हैं कि कांग्रेस को कहीं कहीं वॉक ओवर बीजेपी के प्रदेश नेतृत्व ने दिया है अपनी शिथिलता से, और इस कारण से वहां पे कांग्रेस लकी रही है छत्तीसगढ़ में और बीजेपी जीत सकती थी, लेकिन मुझे
ठीक है ठीक है। कांग्रेस पार्टी ने जो वादे किए वो ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहे थे लोगों को।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, और खासकर किसानों के मुद्दे में और।
ठीक, किसानों के नजरिए से। अब चलिए छत्तीसगढ़ का पूरा एग्जिट पोल खोल ही देते हैं, फाइनल नंबर आपके सामने हम रख देते हैं। सेंट्रल छत्तीसगढ़ में चौसठ सीटें आती हैं विधानसभा की, बिलासपुर, जांजगीर चांपा, राजनांदगांव, दुर्ग, रायपुर, महासमुंद। और 2018 में कांग्रेस ने इन चौसठ में से तैंतालीस सीटें जीती थी, बीजेपी को मिली थी मात्र चौदह सीटें। आपके सामने अब ये चौसठ सीटों का एग्जिट पोल आ रहा है और इसके साथ ये पूरी पूरी जो विधानसभा की तस्वीर है वो स्पष्ट हो जाएगी। तो देखिए छत्तीसगढ़ में सेंट्रल छत्तीसगढ़ की चौसठ में से कांग्रेस पार्टी सैंतीस सीटें जीतती दिख रही है हमें और तेईस सीटें मिल सकती हैं भारतीय जनता पार्टी को। इसके साथ ही छत्तीसगढ़ की एग्जिट पोल की तस्वीर बता रही है कि कांग्रेस पार्टी की एक बार फिर यहां सरकार बनती हुई दिख रही है हमें। कांग्रेस को छियालीस से छप्पन सीटें मिल सकती हैं नब्बे में से, भारतीय जनता पार्टी तीस से चालीस के बीच में रह सकती है। ये इंडिया टीवी सीएनएक्स के एग्जिट पोल का प्रेडिक्शन है छत्तीसगढ़ के लिए। फिर आपको बताएं, नब्बे में से कांग्रेस पार्टी को छियालीस में से छप्पन सीटें, बीजेपी को तीस से चालीस सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं, यानी।